स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से XPclasses में। मैं चेतन प्रताप आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास ट्वेल्थ में हिंदी में काव्य के अंतर्गत सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी की एक सुंदर रचना जिसका शीर्षक है हिरोशिमा। ये रचना इनके काव्य संग्रह सुनहरे शैवाल से ली गई है। बहुत ही अच्छी रचना है। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी ऑन कर लें जिससे हम आगे जो भी वीडियो दें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं चेतन प्रताप एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं XPclasses में। एक दिन सहसा, सहसा माने अचानक, सूरज निकला, सूरज निकला, अरे क्षितिज पर नहीं, क्षितिज माने आसमान, आसमान पर नहीं, क्षितिज मतलब आसमान नहीं, क्षितिज होता है वो बिंदु होता है जहां आसमान और धरती मिलते हुए प्रतीत होते हैं। तो अरे क्षितिज पर नहीं, नगर के चौक, कि नगर के चौक में निकला सूरज। यानी यहाँ कहने का अर्थ है, समझिए आगे, धूप बरसी पर अंतरिक्ष से नहीं फटी मिट्टी से। यानी यहाँ कहने का अर्थ है कि जब हिरोशिमा पर जा हिरोशिमा, जापान के हिरोशिमा पर अमेरिका ने परमाणु बम गिराया था, तब की बात हो रही कि एक दिन सहसा, सहसा माने अचानक सूरज निकला, अरे क्षितिज पर नहीं, यानी जहां निकलना चाहिए क्षितिज पर वहां नहीं, नगर के चौक में निकला, यानी नगर के चौक में बम गिरा। और धूप बरसी, उसके विस्फोट के कारण जो धूप बरसी, जो रोशनी बरसी, धूप बरसी पर अंतरिक्ष से नहीं, फटी मिट्टी से। अंतरिक्ष से धूप नहीं बरसी, कहाँ से फटी? मिट्टी से फटी, यानी जमीन से धूप निकली। बम का विस्फोट हुआ तो जमीन से धूप निकली, यानी भयंकर विस्फोट होने के कारण ऐसे लगा जैसे कोई एक नया सूर्य उदय हो गया हो। और आकाश से नहीं हुआ, नगर के बीचों बीच चौक से हुआ। और ऐसी धूप बरसी, ऐसे लग रही जैसे धूप अंतरिक्ष से नहीं बल्कि मिट्टी से फट के निकली हो। छायाएं मानव जन की दिशाहीन सब ओर पड़ी। अब छायाएं माने लाशें, मृत शरीर की छायाएं मानव जन की, मनुष्य की जो छायाएं हैं वो दिशाहीन, बिना दिशा के, सब ओर पड़ी, सब जगह पड़ी। वह सूरज नहीं उगा था पूरब में, वह बरसा सहसा बीचों बीच नगर के। कि कवि आगे कहता है कि अब विस्फोट के कारण भयंकर लाशें गिरी, भयंकर मौतें हुई। तो जो लाशें थी, छायाएं थी, वो मानव जन की, मनुष्य की, दिशाहीन सब ओर पड़ी, पता नहीं कौन किस दिशा में पड़ी, लेकिन दिशाहीन सब ओर पड़ी थी। वह सूरज नहीं उगा था पूरब में, कि पूरब में वो सूर्य नहीं उगा था। वह बरसा सहसा बीचों बीच नगर के, कि वो तो नगर के सहसा बीचों बीच बरसा था। काल सूर्य के रथ के पहियों के ज्यों अरे टूट कर बिखर गए हों दसों दिशा में। और ऐसे लगता है जैसे काल सूर्य यानी समय रूपी सूर्य के रथ के पहिए, पहियों के ज्यों अरे, अरे का मतलब होता पहियों में जो डंडे लगे होते, जैसे साइकिल में तिल्ली लगी होती वैसी, कि पहियों के अरे माने डंडे टूट टूट कर दसों दिशाओं में बिखर गए हों। इतना भयंकर विस्फोट, तब भीकर भीषण तबाही।
फैली मची। वह सूरज नहीं उगा था पूरब में, वह बरसा सहसा बीचों बीच नगर के, कि सहसा नगर के बीचों बीच वह बरसा था। और पहियों के ज्यों अरे टूट टूट कर बिखर गए हों दसों दिशा में, ऐसे लगते हैं पहियों के अरे टूट कर बिखर गए हों दसों दिशा में। आगे, कुछ क्षण का वह उदय अस्त, कि कुछ क्षण का उदय हुआ और कुछ क्षण का अस्त हुआ। कुछ क्षण का वह उदय अस्त, यानी कुछ ऐसे लगा जैसे कुछ ही क्षण में काम हो गया, कि कुछ ही क्षण में सूर्य उदय हुआ और कुछ ही क्षण में नष्ट हो गया। तो कुछ क्षण का वह उदय अस्त केवल एक प्रज्वलित क्षण की, यानी एक प्रज्वलित क्षण, एक जलता हुआ क्षण, प्रकाशित क्षण, यानी जब बम फटा तो एकदम से प्रकाश हुआ और लुप्त हो गया। एक प्रज्वलित क्षण की दृश्य सोख लेने वाली दोपहरी। अब दृश्य सोख लेने वाली दोपहरी का मतलब क्या है? जब भयंकर प्रकाश होता है तो चकाचौंध इतनी हो जाती है कि दृश्य भी सूख जाता है, दिखाई कुछ नहीं देता। तो एक क्षण का वह उदय अस्त और केवल एक प्रज्वलित क्षण की, कुछ क्षण का वह उदय अस्त और केवल एक प्रज्वलित क्षण की दृश्य सोख लेने वाली दोपहरी, यानी कुछ क्षण में सूर्य उदय हुआ और नष्ट हो गया, अस्त हो गया, यानी एकदम से प्रकाश बम के गिरने पर हुआ और प्रकाश खत्म हो गया। और एक प्रज्वलित क्षण की दृश्य सोख लेने वाली दोपहरी, दृश्य सोख ले सोख लेने वाली दोपहरी का मतलब यह है कि दृश्य चकाचौंध में दिखाई नहीं देता था, कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था, इतना तेज प्रकाश हुआ। फिर आगे, छायाएं मानव जन की नहीं मिटी लंबी हो होकर। अब छायाएं माने मनुष्य की जो लाशें थी वो लंबी पड़ी थी, तो वे आज भी नहीं मिटी, अर्थात उनके निशान आज भी हैं। वे लंबी हो होकर आज भी नहीं मिटी, लंबी पड़ी हुई थी तो आज भी वो नहीं मिटी। और मानव ही सब भाप हो गए। वो जितने मनुष्य थे उस समय जब विस्फोट हुआ, भयंकर ताप उत्पन्न हुआ, जिस कारण मनुष्य भाप में बदल गए, पूरी तरह जल गए। मानव ही सब भाप हो गए। छायाएं तो अभी लिखी हैं झुलसे हुए पत्थरों पर, उजड़ी सड़कों की गच पर, माने दरार पर, कि अभी भी छायाएं लिखी हुई हैं, अर्थात लाशें अभी भी लिखी हुई हैं। झुलसे हुए पत्थरों पर, जो विस्फोट के कारण पत्थर झुलस गए थे उन पर उनके निशान हैं, और उजड़ी सड़कों के गचों पर, दरारों पर भी उनके अभी निशान हैं विस्फोट के बराबर। आगे कवि कहते हैं कि मानव का रचा हुआ सूरज, मनुष्य का रचा हुआ सूरज मानव को भाप बनाकर सोख गया, कि मनुष्य का रचा हुआ सूरज ही मनुष्य को भाप बनाकर सोख गया। और पत्थर पर लिखी हुई यह जली हुई छाया मानव की साखी है। कि कहते हैं मनुष्य का ये रचा हुआ सूरज यानी परमाणु बम मनुष्य को ही भाप बनाकर सूख गया, यानी इतना भयंकर इसके विस्फोट से ताप हुआ कि मनुष्य भाप बनकर सूख गया।
राख हो गया। और पत्थर पर लिखी हुई यह जली हुई छाया मानव की साखी, पत्थर पर लिखी हुई, यानी उसकी स्मृति में कुछ लिखा है पत्थरों पर। तो जली हुई छाया यानी जो जली हुई लाशें हैं वो मानव की साखी है, माने सबूत है, तो साक्ष्य है। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं पूरा होता है। आशा ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आगे अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।